वैसे तो आज भी हमारे यहाँ पर सबसे ज्यादा इंडियन Toilet सीट का इस्तेमाल किया जाता है, पर आजकल लोग जो है वो commode के तरफ बढ़ने लगे हैं। इसके बहुत सारे कारण हैं। यहाँ पर सबसे पहला कारण तो ये आ जाता है कि इनकी वजह से आपका जो Toilet बाथरूम है वो मॉडर्न दिखाई देने लगता है। उसके बाद आपके घर में जो बड़े बुजुर्ग होते हैं जिनको की घुटनों की समस्या होती है तो उन्हें भी इस तरह के commode का इस्तेमाल करना थोड़ा सा आसानदेह होता है। और भी कुछ कारण होते हैं, पर यहाँ पर ये जो commode होते हैं इनके भी दो टाइप आते हैं। एक होता है वॉल माउंटेड यानी कि जिसे wall hung भी कहा जाता है, और दूसरा होता है Floor Mounted. तो अब इन दोनों ही टाइप के अपने अपने एडवांटेज है जिनके बारे में हम आज के वीडियो में देखेंगे, जिससे कि आपको इन दोनों में से किसी एक का चुनाव करने में ज्यादा आसानी होगी। अब अगर हम अपीयरेंस के बारे में बात करें तो जैसा कि आप अगली इमेज में देख सकते हो, ये न तो फ्लोर के ऊपर फिट किया गया है, वॉल के ऊपर माउंट करने की वजह से यहाँ पर एक फ्लोटिंग इफेक्ट क्रिएट हो रहा है, जिसकी वजह से इसका लुक जो है वो बहुत ही मॉडर्न दिखाई दे रहा है। और तो और जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, किसी भी प्रकार की बल्कि फ्लश टैंक आपको यहाँ पर दिखाई नहीं देगी, जिस वजह से इसका एक नीट और क्लीन लुक जो है वो दिखाई देता है। अगर आपको एक हाई एंड और मॉडर्न लुक चाहिए, ऐसे समय में आपके लिए Wall Mounted Wc एक अच्छा ऑप्शन आ जाता है। वहीं पर अगर हम Floor Mounted Wc की बात करें तो जैसा कि आप अगली इमेज में देख सकते हैं, इसे फ्लोर के ऊपर माउंट किया जाता है, जैसे कि आप इस पार्ट को देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको ऊपर के तरफ आपको फ्लश टैंक भी दिखाई देगी। फ्लोर के ऊपर माउंट करने की वजह से और फ्लश टैंक विजिबल होने के कारण इसका लुक जो है वो थोड़ा सा बल्कि दिखाई देता है, इस वजह से ज्यादा मॉडर्न लुक जो है वो नहीं मिल पाता है। तो यहाँ पर जो अपीयरेंस का पॉइंट है वो जाता है Wall Mounted Wc की तरफ। अगर हम फिटिंग की बात करें तो वॉल माउंटेड की फिटिंग जो है वो थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड होती है। यहाँ पर दीवार का इस्तेमाल करते हुए उसके ऊपर कैरियर की मदद ली जाती है, जिसके ऊपर आपका फ्लश टैंक और Toilet बाउल जो है उसे फिट किया जाता है। इसी कारण आपको जो है फ्लश टैंक बाहर से दिखाई नहीं देती है। तो यहाँ पर अगर 9 इंची दीवार है तो वहां पर आपको दिक्कत नहीं आएगी इस Wall Mounted commode को फिट करने के लिए। पर जहां तक बात आती है 6 इंची या फिर 4 इंची अगर आपकी दीवार है तो वहां पर थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, क्योंकि आपकी फ्लश टैंक जो है वो दीवार से थोड़ी सी बाहर की तरफ दिखाई देने लगती है। तो इसके लिए सेकेंडरी वॉल को कंस्ट्रक्ट किया जाता है, जिसे कि लेज वॉल कहा जाता है। अब ये जो लेज वॉल है रेगुलर वॉल से थोड़ी सी आगे की तरफ होती है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ऑफसेट जो है वो दिखाई दे सकता है। और दूसरी जगह पर अगर हम Floor Mounted Wc की बात करते हैं तो वहां पर आपको फिटिंग की कोई भी दिक्कत नहीं होती है। इसके लिए आपको कोई स्पेशल अरेंजमेंट नहीं करनी पड़ती है। नाम के ही तरह ये फ्लोर के ऊपर माउंट किए जाता है, इस वजह से आपको कोई स्पेशल अरेंजमेंट नहीं करनी पड़ती है। और इसका फ्लश टैंक जो है वो बाहर से विजिबल होता है, इस वजह से आपको लेज वॉल बनाने की कोई भी आवश्यकता नहीं होती है। अब देखिए दोस्तों, अपीयरेंस से ही बहुत सारी चीजें जो है वो डिसाइड हो जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे कि क्लीनिंग। अब वॉल माउंटेड जो डब्ल्यूसी होते हैं वो जमीन से ऊपर के तरफ होते हैं, इस वजह से नीचे का जो फ्लोरिंग होता है उसे एक्सेस कर पाना बहुत ही आसान होता है, यानी कि क्लीनिंग करने की कोई भी दिक्कत नहीं होती है। वहीं पर अगर हम Floor Mounted Wc की बात करें तो फ्लोर से कनेक्ट होने के कारण जहां पर यह commode फ्लोर से कनेक्ट होते हैं तो उसके आसपास का एरिया क्लीनिंग करना मुश्किल हो जाता है और अगर आपका commode जो है वो कॉर्नर में चला जाता है, ऐसे वक्त में वहाँ पर आपके क्लीनिंग इक्विपमेंट भी जल्दी नहीं पहुँच पाते हैं और वहाँ पर क्लीनिंग करना मुश्किल हो जाता है। और जैसा कि हमने देखा, Wall mounted Wc की जो फ्लश टैंक है वो दीवार के अंदर होती है, उसके बाद में जो कैरियर होता है वो भी दीवार के अंदर होता है। यानी कि Wall mounted Wc की जो फिटिंग होती है वो थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड होती है। इस वजह से आपको एक स्किल्ड प्लम्बर की ही आवश्यकता होती है जो कि आपके Wall mounted Wc को प्रॉपर तरीके से फिट कर पाए। वहीं पर अगर हम Floor Mounted Wc की बात करते हैं तो फ्लोरिंग के ऊपर फिट करने के कारण यहाँ पर ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर नहीं होती है, जिस वजह से आपको ज्यादा स्किल्ड प्लम्बर की आवश्यकता नहीं होती है। अगला पॉइंट आ जाता है जो कि है मेंटेनेंस। Wall mounted Wc जो है उनका मेंटेनेंस करना थोड़ा सा मुश्किल होता है और ज्यादा खर्चीला होता है। इसका कारण जैसे कि हमने देखा कि आपकी जो फ्लश टैंक होती है वो पूरी तरह से दीवार के अंदर फिट होती है और तो और जो ब्रैकेट होते हैं वो भी दीवार के अंदर फिट होते हैं। अब मान लीजिए आपकी फ्लश टैंक जो है वो खराब हो जाती है और अगर आपने एसेस पैनल नहीं बनवाया है तो आपको दीवार को तोड़ना भी पड़ सकता है और उसके बाद जाकर आप जो है फ्लश टैंक को एक्सेस कर पाते हो। और जब फ्लश टैंक का रिपेयर कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको वापस से दीवार को बनवाना पड़ेगा, उसके ऊपर टाइल को भी लगवाना पड़ेगा। यानी कि इन सभी चीजों में आपका अच्छा खासा पैसा जो है वो खर्च हो जाएगा। अब इसके उल्टा आपका जो Floor Mounted Wc होता है वहाँ पर आपको कोई भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि इसके सभी पार्ट जो है वो आपको विजिबल होते हैं। आराम के साथ आप उस फ्लश टैंक को निकाल सकते हो, क्लियर करके वापस से फिट कर सकते हो। यानी कि Floor Mounted Wc का जो रिपेयरिंग और मेंटेनेंस चार्ज होता है वो कम होता है। अगला कंपैरिजन का छोटा सा पॉइंट है जो कि है नॉइज। अब ये जो Wall mounted Wc होते हैं इनकी फ्लश टैंक दीवार के अंदर होती है, इस वजह से फ्लश टैंक का जब हम इस्तेमाल करते हैं तो पानी की आवाज बहुत ही कम आती है। वहीं पर फ्लोर माउंटेड की जो फ्लश टैंक होती है वो बाहर की तरफ फिट होती है, तो जब भी हम फ्लश टैंक का इस्तेमाल करते हैं ऐसे वक्त में पानी की आवाज थोड़ी सी ज्यादा आती है। अगर हम स्पेस की बात करें तो यहाँ पर Wall mounted Wc के लिए आपको कम स्पेस लगती है, वहीं पर Floor Mounted Wc के लिए आपको थोड़ी सी ज्यादा स्पेस लगती है। अब वैसे तो दोनों का साइज सेम ही होता है, पर यहाँ पर फ्लश टैंक जो है वो दीवार के अंदर होती है Wall mounted Wc में, इस वजह से Wall mounted Wc के आगे आपको ज्यादा स्पेस मिल पाती है। और जो Floor Mounted Wc होता है उसकी फ्लश टैंक दीवार के आगे होती है और उसके थोड़ा सा आगे आपका बाउल होता है, इस वजह से आपको स्पेस जो है वो ज्यादा लगती है Floor Mounted Wc में। अब यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है जो कि है हाइट। अब यहाँ पर Wall mounted Wc की जो हाइट होती है वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो शुरुआती वक्त में, यानी कि आप 15 इंच तक रख सकते हो, 16 इंच तक आपने commode की हाइट जो है उसे रख सकते हो। या फिर अगर आपको थोड़ी सी ज्यादा हाइट चाहिए बड़े बुजुर्ग लोगों के लिए तो वहाँ पर आप Wall mounted Wc की हाइट जो है उसे बढ़ा सकते हो। पर यह चीज आप सिर्फ एक बार कर सकते हो, ऐसा नहीं कि आप इसे बार बार जो है वो एडजस्ट कर सकते हो। अब बारी आती है Floor Mounted Wc की, तो यहाँ पर हाइट जो है वो फिक्स होती है। स्टैंडर्ड जो हाइट होती है जैसे कि 14 इंच या फिर 15 इंच तक आप जो है फ्लोर माउंटेड की हाइट रख सकते हो।
और अगर आपको Floor Mounted Wc की हाइट थोड़ी सी ज्यादा चाहिए, ऐसे वक्त में आप Toilet सीट राइजर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, जिससे कि आपको थोड़ी सी ज्यादा हाइट मिल सकती है। यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है जो कि है प्राइस। तो Wall Mounted Wc का प्राइस जाहिर सी बात है ज्यादा ही होता है। इसका कारण यह होता है कि इसमें जो वॉल टैंक होता है, flush actuator, toilet bowl, toilet seat, इन सभी का कॉस्ट अगर हम जोड़ ले तो इसका कॉस्ट जो है वो आपको 9 से लेके बारह हजार रुपए से आगे ही स्टार्ट हो जाएगा। और भी अगर आप अच्छे क्वालिटी और ब्रांड का Wall Mounted Wc इस्तेमाल करेंगे तो उसका कॉस्ट और भी बढ़ सकता है। वहीं पर अगर हम Floor Mounted Wc के प्राइस की बात करें तो अच्छे क्वालिटी का Floor Mounted Wc जो है वो आपको 5 से लेके दस हजार रुपए तक आराम के साथ मिल सकता है। तो आखिर में यह सवाल आता है कि आपके लिए सबसे बढ़िया विकल्प कौन सा रहेगा। ये जो Wall Mounted Wc होते हैं ये इजी टू क्लीन होते हैं। उसके बाद में इसका लुक जो है वो बहुत ही मॉडर्न दिखाई देता है। इसमें आपको फ्लश करने के बाद नॉइज की समस्या नहीं होती है, इसकी वजह से स्पेस भी सेव हो जाता है और इसकी हाइट जो है आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। ओवरऑल अगर हम देखें, अगर आपका बजट अच्छा खासा है तो डेफिनेटली आप जो है Wall Mounted Wc की तरफ जा सकते हो, क्योंकि ऑलरेडी इसका कॉस्ट जो है वो थोड़ा सा ज्यादा होता है। और दूसरी चीज ये आपको जरूर कंसिडर करनी चाहिए, रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस कॉस्ट। अब यहाँ पर Wall Mounted जो डब्ल्यूसी होते हैं वो दिखने में वाकई खूबसूरत दिखाई देते हैं, पर यहाँ पर जब बात आती है रिपेयर और मेंटेनेंस की, ऐसे वक्त में बहुत ही ज्यादा दिक्कत हो सकती है, यानी कि अच्छा खासा पैसा जो है आपका मेंटेनेंस में जा सकता है। इस वजह से आपको इन दोनों चीजों को कंसिडर करने के बाद आप जो है Wall Mounted लगवाने का डिसीजन ले सकते हो। और अगर हम Floor Mounted Wc की बात करें तो इसके बहुत सारे एडवांटेज में सबसे पहला एडवांटेज ये आ जाता है कि इसका कॉस्ट बहुत ही कम होता है अगर हम अगर हम Wall Mounted Wc से कंपेरिजन करते हैं तो। और दूसरा इंपॉर्टेंट फायदा इसका ये आ जाता है कि इसको इंस्टॉल करना भी बहुत आसान होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये जो Floor Mounted Wc होता है इसका रिपेयर और मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत ही कम होता है। और इन Floor Mounted Wc को आप अपने घर के अंदर या फिर कोई स्कूल बिल्डिंग है या फिर रेंटल पर्पज से आपको मकान देना है तो वहां पर भी आप इसका आराम के साथ इस्तेमाल कर सकते हो। और रही बात लुक की, तो ऐसा भी नहीं है कि Floor Mounted Wc में बहुत ही बल्कियर डिजाइन आते हैं। कुछ मॉडर्न डिजाइन जो है वो आजकल Floor Mounted Wc में भी अवेलेबल है, जिससे कि लुक जो है वो भी अच्छा आपको मिल पाता है। तो आप अपने घर के लिए कौन सा डब्ल्यूसी लगवाना पसंद करेंगे, Wall Mounted या फिर Floor Mounted? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।